हर किसी का सामना हॉस्पिटल से किसी ना किसी रूप में होता है जहां आपने हॉस्पिटल स्टाफ और डॉक्टर्स को सफेद एप्रिन में देखा होगा लेकिन इसके पीछे के कारण क्या है इसके बारे में आपने कभी सोचा है आईए हम आपको बताते हैं इस रिपोर्ट मे कि आखे डॉक्टर सफेद रंग के कोट का इस्तमाल क्यों करते हैं ये देखिए हमारी रिपोर्ट अकसर आपने हॉस्पिटल में डॉक्टर और नर्स को सफेद कोट पहने देखा होगा और इस कोट को एपरिन कहते हैं ये कोड सफेद या हलके रंग के सूती लिनन्क या सूती पौलिस्टर मिश्रण से बना होता है जिससे इससे उच्च तापमान पर धोया जा सकता है और सफेद होने के कारण आसानी से पता चल जाता है कि ये साफ हुआ है या नहीं लेकिन खिया आपने कभी सोचा है कि डॉक्टर्स सफेद कोट ही क्यों पहनते हैं? तो आईए हम आपको इसके पीछे के कारणों से रूबरू कराते हैं उन्नीसवी शतापदी के पहले केवल वैज्ञानिक जो प्रयोग शालाओं या लाब में काम करते थे वो लाबकोट पहनते थे जो की हलका गुलाबी या पीले रंगा होता था और उस समय जहां वैज्ञानिकों की हमेशा प्रशनसा होती थी तो वहीं डॉक्टर्स पर उस समय उतना विश्वास नहीं किया जाता था इसलिए चिकित सकीय पेशा विज्ञान में बदल गया इस प्रकार डॉक्टर्स ने वैज्ञानिक बनने का फैसला किया जिसके बाद ये भी सोचा गया कि प्रयोग शालाओं में किये गए अविश्कार निश्चत रूप से बिमारी का इलाज करने में सफलता प्रदान कर सकते हैं इसलिए भी डॉक्टर्स खुद को वैज्ञानिक के रूप में पेश करने की मांग कर रहे थे और तभी उन्होंने वैज्ञानिक प्रयोग शालाओं कोट को अपने कपड़ों के मानक के रूप में अपनाया इसके बाद डॉक्टर्स ने 1889 में कोट को पहचानने योग प्रतीक के रूप में पहनना शुरू कर दिया जब लाब कोट चुकित सा पेशे द्वारा अपनाया गया तो उन्होंने अपने कोट का रंग सफेद पसंद किया आधूनिक सफेद कोट कैनेड़ा में दवा के लिए डॉक्टर जॉर्ज आमस्ट्रॉंग द्वारा पेश किया गया था जो मॉनिट्रियल जनरल अस्पताल में एक सर्जिन थे और कैनेडाई मेडिकल असोसियेशन के अध्यक्ष्पी और इस पेशे के नए मानक के रूप में सफेद रंग को अच्छे कारणों से चिना गया शिधिता का प्रतिनिधित्व करने वाला ये रंग जिकित्सकों द्वारा किये गय कमिट्मेंट्स को भी दिखाता है सफेद रंग धलाई का प्रतिनिधित्व करता है उदाहरण के लिए भूसा, जीजुस और संतों को अक्सर सफेद रंग के पहने हुए लिबास के रूप में भी वर्नित किया जाता है सफेद स्वच्चता को व्यक्त करता है और संक्रमण की शुथता को भी दर्शाता है इसके अलावा सफेद कोट उद्देश की गंभीरता का भी तो प्रतीक है ये चिकितसक के चिकितसकी एरादे से संचार करता है और ये प्रतीकात्मक बाधा के रूप में कारे करता है जो चिकितसक और रोगी के बीच पेशेवर दूरी को बनाये रगता है शायर सबसे महत्वपून बात ये है कि सफेद रंग को शांती और सुकून का रंग माना चाता है और डॉक्टर्स का काम अपने मरीजों का इलाज करना और राहत महसूस करवाना है इसलिए ही तो डॉक्टर्स हमेशा सफेद कोट पहनते हैं ऐसा भी माना चाता है कि हॉस्पिटल में मरीज आकर तनाव भरे माहौल में पॉजिटिव रह सके इसलिए भी डॉक्टर्स हमेशा सफेद कोट पहनते हैं श्वस्पिटर्स हूं करा है